भोपास इस वक्त की एहम जानकारी अभी नहीं खुलेंगे पहली से आठवी तक के स्कूल बढ़ते कुरुना संक्रमण को देखते हुए सरकार ने ये बड़ा फैसला लिया कक्षा एक से आठ तक की कक्षाओं को 15 अपरेल तक बंद रखा जाएगा इसकूल सिक्षा विभाग ने जारी आदेश किया बड़ी उरहम जानकारी भोपाल से तो मुख्यमंत्री ने बढ़ते कुरुना संक्रमण को देखते हुए ये बड़ा फैसला लिया है अब कक्षा पहली से आठवी तक के स्कूल 15 अपरेल तक बंद रहेंगे जिसके बाद सिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया ये बड़ा फैसला सीम द्वारा लिया गया आपको बता दे मध्यप्रदेश में लगातार कुरुना संक्रमित मरीजों की संक्या बढ़ती जा रही है कुछ देर पहले ही शिराज सरकार ने बैठक ली और आज पांच बजे इसी पर समिक्षा की जाएगी कि आखिर किस तरह कुरुना के बढ़ते हुए संक्रमित को रोका जाए और इसी को लेकर ये बड़ा फैसला लिया है बढ़ते कुरुना संक्रमित को देखते हुए सरकार ने फैसला लिया कि कक्षा पहली से आठवी तक के स्कूल के बच्चे अब स्कूल नहीं जाएंगे क्लासे बंद रहेगी 15 अपरेल के बाद ही पहली से आठवी तक की क्लासे शिरू होंगी और इस कबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे बिर्योचीफ कुल भूशन सकसेना हमारे साथ फोल नाइम पर जुड़ चुके हैं जी कुल भूशन तो बताएं जो सरकार में फैसला लिया है कब तक स्कूल खुलेंगी और या आदीश कब तक लाओ है बिल्कुल अभी हलाकि सरकार ने 15 प्राइल तक ये फैसला लिया है क्योंकि छोटे बच्चों पर संक्रमन का असार ना फैले और मतदेश में ये लगतार देखा जा रहा है कि जो संक्रमित मरीजों का है और जो ग्राफ है वो काफी तेजी से बढ़ता हूँ नज़र आ रहा है इसी इस्टिती में बच्चों तक ये बिमारी ना फैसले इसलिए सरकार ने ये फैसला लिया है अब आने वाले समय में ये देखा जाएगा कि 10 और 12 के जो आने वाले समय में इसको लेकर सरकार का गाइड लाइन जारी करती है लेकिन सिलाल पहली के लास से लेके आठवी कच्चा तक जो स्कूल है वो अभी बंद रहेंगे और आने वाले समय में भी अगर संक्रमन इसी तरीके से फैलता हूँ नज़र आएगा तो आने वाले समय में भी इसकूल को बंद करने के लिए दिशन देश जारी हो सकते हैं खुलबुशन इसके अलावा 15 अपरेल के बाद जो इसकूल शुरू होंगे उसके बाद क्या कुछ गाइड लाइन्स होगी इन बच्चों के लिए अभी फिलाल देखा जाए तो 15 अपरेल तक क्या आदेश चारी किये गए हैं लिकिन संकर्मन अगर तेजी से पहलेगा तो 15 अपरेल के बाद भी जो है इसकूल नहीं खोले जाएंगे क्योंकि छोटे बच्चे हैं और मुक्तिमेंदी शिवरासिन चोहान ने इस फस्ट किया है कि बच्चों पर इसका संकर्मन ना पहले